नमस्कार दोस्तों, हमारे Telegram Channel पे हमने नाइन्थ ऑफ सितंबर को बेसिकली banknifty के बारे में कुछ अपडेट्स दिए थे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम चेक करें तो यस, banknifty एक अच्छे खासे लेवल पे था बैक टेस्टिंग करने के, और समवेयर अराउंड 50,650 की लेवल या फिर उसके नीचे में मैं 50,300 की लेवल अगर तकरीबन चेक कर लूँ तो यस, यहाँ से मार्केट एक अच्छा खासा upside की मूवमेंट देते हुए हमको दिख रहा है यहाँ पे। चलिए चार्ट पे भी जाते हैं। अगर मैं चार्ट पे चेक करूँ तो इस दिन का जो बॉटम था, जो बैक टेस्टिंग करवा लिया था banknifty ने, हाँ इसको ट्रेंड लाइन बोल सकते हैं, ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट किया था, उसके बाद मैं बैक टेस्टिंग करके अभी तक अगर मैं चेक करता हूँ तो तकरीबन समवेयर अराउंड 7% मार्केट हमको upside में जाते हुए दिख रहा है। ये था banknifty के बारे में, ये ब्रेकआउट देने के बाद में बैक टेस्टिंग था, बट उसके पहले समवेयर अराउंड ऑलमोस्ट समवेयर अराउंड अगस्त में निफ्टी ने समवेयर अराउंड सिक्स्थ ऑफ अगस्त से, या फिर हम फोर्टीन ऑफ अगस्त चेक कर सकते हैं, तो यहाँ पे उसने एक कंसोलिडेशन करना शुरू कर दिया था और मार्केट यहाँ से फिर बाउंस बैक देके अच्छी तरह से ऊपर की तरफ आई है। तो इसमें कुछ स्टॉक्स भी शामिल थी, सिर्फ banknifty यानी banknifty में जो कुछ स्टॉक्स थे बैंक्स के, वो भी बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे थे। तो चलो इस स्टॉक्स के बारे में भी चेक करते हैं। यस, हमने इसमें से कुछ स्टॉक्स बेसिकली रेकमेंड भी किए थे, अ, हमारे सर्विसेज के द्वारा। तो यस, आपको भी अगर ऐसे ही कुछ स्टॉक्स के रिकमेंडेशन चाहिए तो यस प्लीज आप हमको संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इन स्टॉक्स पे भी एक बार नजर डालते हैं। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को एचडीएफसी रेकमेंड किया गया था करंट लेवल्स पे बाय करने के लिए और उसका स्टॉप लॉस लगाया था 1585। तो ये था twenty six of July HDFC bank ये रेकमेंड किया गया था। चलिए, अ, चार्ट पे जाते हैं और चेक करते हैं ट्वेंटी सिक्स जुलाई को ऐसे क्या हुआ था। तो अगर मैं तकरीबन बॉटम चेक कर लूँ तो यस, ये है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई और ट्वेंटी सिक्स जुलाई को तकरीबन ऑलमोस्ट उसने यहाँ पे एक बॉटम फॉर्म कर दिया था और यही लेवल उसने ऑलमोस्ट दो बार सस्टेन की थी और उसके बाद में उसने अच्छा खासा एक upside का मूवमेंट किया है। अभी के लिए फिलहाल मैं चेक करूँ तो ऑलमोस्ट 9% स्टॉक upside में है। ट्वेंटी सिक्स जुलाई 2024 का अगर मैं चेक करता हूँ तो इसकी जो लेवल थी वो तकरीबन थी 1600 की लेवल और 1600 की लेवल से मार्केट अभी ऑलमोस्ट 144 पॉइंट्स upside में गया है। 1744 फिलहाल इसकी क्लोजिंग हुई है, अब जो बहुत अच्छी है यहाँ पे करंट लेवल पे। तो यस, एक छोटे समय में उसने ऑलमोस्ट हमको समवेयर अराउंड 9% का upside का मूवमेंट दे दिया है। ये सिर्फ 2 महीने के अंदर में, जुलाई एंड से लेके अगस्त और अगस्त के बाद में अभी सितंबर, तो 2 महीने के अंदर में आपको ऑलमोस्ट 10% का upside का मूवमेंट मिल गया है एचडीएफसी में। सिर्फ एचडीएफसी में नहीं, आपको बाकी बैंक्स में भी दिखाई देगा।
Twenty first of August 2024 को Kotak Mahindra बैंक ये रेकमेंड किया था और इसकी रिकमेंडेशन लेवल थी 1719 की लेवल पे। स्टॉप लॉस सिर्फ 50 पॉइंट्स का था डाउन साइड में, जो था 1740 का, और इसकी जो लेवल थी जहाँ पे बाइंग करने बताया गया था वो था 1790 की लेवल। तो चलिए 1790 के लेवल से मार्केट अभी तक कितना अच्छा खासा बढ़ा है वो चेक कर लेते हैं। तो अगर मैं Kotak Mahindra बैंक चेक करता हूँ तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को जैसे मैंने बताया 1790 की लेवल पे यहाँ पे बाइंग बताया था और उसके बाद में ऑफकोर्स ये थोड़ा ऊपर भी गया, बाद में फिर से एक लेवल पे आ गया जो banknifty भी नीचे आया था तो उसके साथ पे कोटक भी थोड़ा नीचे आ गया था और फिर यहाँ से उसने एक अच्छा खासा हमको अपसाइड का मूवमेंट दिया है। तो भले हमारा अगर ये बाइंग लेवल है 1790 का, 1790 की लेवल से उसने तकरीबन एक हाई बनाया है 1925 का, तकरीबन आ जाता है समवेयर अराउंड 7.5% का अपसाइड का मूवमेंट जो हमको एक महीने के अंदर में देखने को मिला है। फिलहाल अपसाइड में ही है मार्केट, तो यस हम उम्मीद कर रहे हैं कि और ऊपर की तरफ जाना चाहिए। तो हमने Kotak Mahindra बैंक चेक किया जिसमें 7.5% का हमको अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला। हमने HDFC Bank भी चेक किया जो इसमें हमको ऑलमोस्ट 9% का अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिला था। सिर्फ यही स्टॉक्स नहीं है, बाकी के स्टॉक्स भी है जहाँ पे हमको अच्छा खासा एक अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिला है। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को अगर मैं चेक करूँ तो यहाँ पे हमने bajajfinance भी रेकमेंड किया था। तो ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त की डेट है। bajajfinance, bajajfinance हमने रेकमेंड किया था 6700 की लेवल्स पे बाय करने के लिए। और अगर मैं चार्ट पे इसको चेक करता हूँ bajajfinance को, एक खास बात मैं bajajfinance के बारे में आपको जस्ट बता देता हूँ। जनरली लोग जब भी ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर लेता है तभी बाय करते हैं, या फिर जब भी एक नया हाई जो होता है उसको ब्रेकआउट कर लेते हो वहां पे बाय करते हैं और फिर उसके बाद में चेक करते हैं अपसाइड की मूवमेंट के लिए। तो अगर इसकी लेवल में चेक करता हूँ तो ये तकरीबन लेवल है 7200 की लेवल या फिर 7400 की लेवल पे यहाँ पे जनरली लोग बाय करते हैं। बट जो हमारा बाइंग का रिकमेंडेशन था ये था 6700 की लेवल। तो bajajfinance जो बाय करने के लिए बोला था हमने ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त के दिन में, ये था 6700 की लेवल ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त। तो देखिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को हमने तकरीबन बाय किया था समवेयर अराउंड 6700 की लेवल। ये ब्रेकआउट की लेवल से बहुत नीचे था, जस्ट उसने बॉटम बना के एक्यूमुलेशन चल रहा था यहाँ से। इनफैक्ट ये डबल टॉप बनाने के बाद में नीचे की तरफ भी गिरा। ये बॉटम बनाने के बाद में जब भी उसने एक अपसाइड में मूवमेंट दिया था, ऐसा नहीं कि उसने यहाँ पे भी ब्रेक किया था, ये प्रैक्टिकल चीज है जो की हुई है, रिकमेंडेशन दिए गए हैं बाय करने के लिए।
देखिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को bajajfinance रिकमेंड किया गया था 6700 की लेवल पे, और 6700 की लेवल से ये तकरीबन ऑलमोस्ट ऊपर गया है 7700 की लेवल पे। तो 6700 से ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट्स के ऊपर की तरफ गया है, 15.65% या फिर आप sixteen, fifteen to sixteen percent बोल सकते हैं। ऊपर की साइड में उसने हमको एक अपसाइड का मूवमेंट दिया है एक महीने के अंदर में। आज की ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर है, एग्जैक्टली एक महीने के अंदर में आपको 15.65% या फिर 15 टू 16% रिटर्न्स आप बोल सकते हैं, जो बहुत ही अच्छे हैं आप अगर सही गान की टेक्निक्स इस्तेमाल करके उसके ऊपर काम करें तो। यही नहीं, एट्थ जुलाई को हमने Airtel रिकमेंड किया था बाय करने के लिए 1433 या फिर 1435 की लेवल पे यहाँ पे बाय करने को बोला था, और इसमें भी फिर से एक छोटा स्टॉप लॉस था, तकरीबन ऑलमोस्ट 20-23 पॉइंट्स का उतना ही स्टॉप लॉस था, और बाय करने के लिए बोला था बेसिकली क्योंकि वहां पे एक मोमेंटम अच्छा बिल्डअप होने की गुंजाइश थी। चलिए चार्ट पे जाके चेक करते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ है। ये एट्थ ऑफ जुलाई को अगर मैं चेक करता हूँ तो देखिए अप्रोक्सीमेटली 1433 की लेवल पे था, और यहाँ से ही ये ऑलमोस्ट कुछ दिनों के लिए यहाँ पे ही रेंज बाउंड था, ना ही उसने प्रीवियस हाई को ब्रेक किया, बट यस ओवरऑल एक रेंज बाउंड था। और उसके बाद में फिर उसने धीरे-धीरे मोमेंटम बिल्डअप किया, एक हाई दिया, उसके बाद में फिर से बैक टेस्टिंग के लिए आ गया प्रीवियस हाई के लेवल पे, और फिर उसने यहाँ से जो मोमेंटम पकड़ा है अच्छा खासा ऊपर की तरफ गया। तो अभी अगर मैं चेक कर लूँ, करता हूँ एट्थ ऑफ जुलाई से आज के दिन तक 2 महीने 15 दिन के अंदर में अगर मैं चेक करता हूँ तो तकरीबन मार्केट ऑलमोस्ट 20% ऊपर की तरफ हमको जाते हुए दिख रहा है। ये है Airtel, सिर्फ 2 महीने 15 दिन के अंदर में हमको ऑलमोस्ट उसने 20% का रिटर्न्स यहाँ पे दे दिया है, जो बहुत अच्छा है। ऐसे आपको बाकी के स्टॉक्स भी दिखाई देंगे जहाँ पे आपको एक मोमेंटम बिल्डअप होते हुए यहाँ पे फिलहाल दिख रहा है। तो ये जो हमने शुरुआत की थी ये आपको बताया था स्पेशली banknifty के साथ में। तो यस, ये banknifty में हमने सबसे पहले तो यहाँ पे बताया था कि यस ये ओवरऑल बैक टेस्ट करवा लिया है, जो बेसिक बोला था कि यस उसने एक लेवल ब्रेक करके बैक टेस्ट करने के लिए आ गया है, सपोर्ट लाइन ले रहा है वो ट्रेंड लाइन का, तो यहाँ से एक अच्छा खासा अपसाइड का मूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है। और यस यहाँ से हमको एक बहुत अच्छा खासा अपसाइड का मूवमेंट देखने को भी मिला है। तो यस इस तरह से अगर आप स्टॉक्स चुनते हो तो यस आपको कम समय में अच्छे खासे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। और ये हमारे स्टॉक रिकमेंडेशंस के थ्रू है, जहाँ पे जिसने भी सर्विसेज दी है तो उनके लिए हमने स्पेशली ये स्टॉक्स का रिकमेंडेशन किया था।
जैसे आप चेक कर सकते हो 8 जुलाई को हमने Airtel रिकमेंड किया था 1433 के लेवल पे, तो Airtel 1433 के लेवल से ऑलमोस्ट 20% upside में गया था ऑलमोस्ट 2 महीने 15 दिन के अंदर में। वैसे ही ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को bajaj finance रिकमेंड किया था 6700 की लेवल पे, और 6700 की लेवल से अच्छा खासा upside गया है। और bajaj finance अगर मैं चेक करता हूँ तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त के बाद में उसने एक अच्छा खासा upside का मूवमेंट हमको दे दिया। एक महीने के अंदर में ऑलमोस्ट 15 टू 16% का रिटर्न उसने दे दिया है। ये ना हमने ब्रेक, ब्रेकआउट पे बोला था या फिर प्रीवियस जो हाई था वहां पे, यस एक बॉटम की लेवल्स फॉर्म की थी जहां से वो मोमेंटम बिल्डअप कर रहा था। इनफैक्ट उसने डबल टॉप से नीचे की तरफ भी गया था, बट एक, एक अच्छा सपोर्ट था ज्ञान की कुछ डेट्स के मुताबिक, और वहां से फिर उसने हमको एक upside का मूवमेंट देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यस, आपको भी अगर ऐसे ही कुछ स्टॉक्स के रिकमेंडेशन चाहिए तो यस प्लीज आप हमको संपर्क कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये ऑलरेडी कुछ स्टॉक्स के रिकमेंडेशंस हमने हमारे कुछ क्लाइंट्स को दिए थे और आपको ये क्लाइंट्स के अकाउंट्स के अंदर में अच्छे खासे रिटर्न्स देखने को भी यहाँ पे मिलेंगे। तो यस, अ, ये अगर आपको डिटेल्स चाहिए तो आप हमारे साथ में जुड़ सकते हो। Thank you so much, bye, take care.